तो दिन की शुरुवाद होती है बारिश से। हमने सोचा कि चलो तो फिर चल के माता कश्बा काली की दर्शन की जाए। और आपको ले चले पंद्रासो शताबदी में। त्रिपुरा के तकालिन राजा धन्मानिक ने पहर की चोटी पे माता कश्बा काली की मंदिर का निर्मन करवाया था। और माता के मंदिर के ठिक सामने ही कमला शागर की तलाब है जो इस पूरे जगा की सौंदर्य को और बढ़ा देता है। कमला सागर मंदिर अगरतला से 27 किलोमीटार की दूरी पे स्थित है और ये एक छोटे से गाउ कश्बा में आता है जो भारत बांगलादेश की बॉर्डर पे स्थित है। माता को प्रशाद में पेडा जो बनता है दूद से वही चराया जाता है। त्रिकुरशुरी माता के मंदिर में और यहां कश्बा काली की मंदिर में पेडा ही प्रशाद में दी जाती है। और यह बहुत ही प्रशिद है। इस पेरे को बनाने में सिर्फ और सिर्फ दूद्द का इस्तिमाल होता है। कोई भी पाउडर या फिर कोई अन्य प्रकार की चीजे का इस्तमाल नहीं होता है, सिर्फ गाई की दूद से ही ये पेरा बनता है, यहां आपको अश्रिमांतिक काफेटोरिया और कुमिल्ला व्यू काफेटोरिया मिल जाएगा, जो जहां पे आपको बहुत अच्छा खाना सर्फ किया जाता है, और माता के मंदिर के ठीक नीचे ही आपको बहुत सारे होटेल्स, रेस्टरेंस मिल जाएगा, जहां पे आप अपना भोजन क्रहन कर सकते हो, और अगर आपको माता के मंदिर से प्रशाद खाना है, तो उसके लिए आप मंदिर के पुजारी से बात कर सकते हो, और उनसे बात करके आप माता के मंदिर से प्रशाद ग्रहन कर सकते हो, कमला सागर तालाप की खनन की गई थी राजा धन्यमनिक के द्वारा जो राजा थे 1490 से 1520 के समय काल में उस समय त्रिपुरा की राज्थानी था उदेपुर जिसे जीलो का शहर भी कहा जाता है कमला सागर काली माता की ये जो देवी की भूर्ती है ये असल में देवी दशबूजा दूर्गा अथवा बहिशाशूर मर्दीनी के नाम से प्रचलित है 1500 शताब्दी की ये भूर्ती पनाई गए है बालुआ पत्थर से जिसे हम सैंस्टोन के नाम से भी जानते हैं अभी जिस मंदिर को आप देखते हो इसे 1700 शताब्दी में निर्मित किया गया है आपना काचे में एस चेलाम आमादेर कोजबा कालीबारी माट जे इतिहाशा चे शेटाज दी आपनी आमादे के के को बोलते हैं परुषकार अमान नाम राहुचे पोलते हैं आमदा बंशो उपराम पराई है मंदी है इस बियाश्चे आमें आप्तिव चल्चे आमदा जेतुक्त बाभा आर काचा है शोनेची आमदा ओट्टोक यामदा बोह पुस्त भेटा आज मौला देछी ने तुन्टा दादुगार अको मबादे मुखे आमदा औट्टोक्ट शोनेची ओट टूक्त आमदा जाने डसाए इट आगे तुने इछी दादू मुखे बांगला देशे स्री हट्ट जला भोविगंज गाउ राशिम्न लोगर एग भद्र लुकेर बारीते पुजा होचे दाम मनपुरी बेरे इगा भद्र लुकेर बारीते पुजा होचे करते हैं महराजा शखने आदेशे मायरे शखने आछ जो हमारे स्री दाद मोर्य कोख़े आते हैं महाराजा तोफिवे, तुमारी तेम्ले आना, मामी तो मानौ। कि तुमारी केच्चु कर्पते हदोना, तोखंग जुआ शुमां, यादारा, शाधा हाती रमी जे तै पुझा चोरे बराओं। के येंदी राट तो इसमुर्ल श्राइब कर में ने लग बेखाया शरर जलंग। मायर एक्सानी देचे एकना महार थेके हाती भी ठेविला महा इध्याने हाती जगोने विश्टां कोषे तौखोने इधने महायर मुल्गी मेरिमान कोड़ाण लेगिया महाराजा बतो तुरे जिए बता तुरे वॉल्णा मही को फोदिष्ट्या कोड़ते ना पैने आधे छेल देविर पततले शिबुलिंगो भाचुनि अपरेगे महिशाषूर आँछे माथर पर बंचुन आदाचुन आचे देविर पदो तोले शिबुलिंगो आज़े शिबुलिंगो थाका के काली नाम्य पुलेचे से मायन नाम उसे दसबुजा दोखिना तेले आज जागार आदी जागार नाम नुसरे बांगलादेशे रुई जागाओ कश्बा इहनों कश्बा आदी नाम वैसे तो यह मादुर्गा की मूर्ती है लेकिन पूजा माकाली का ही होता है माता के चर्ण में भोले रात की शिवलिंग भी स्थित है माता को प्रशात में पेड़ा दी जाती है मंदिर के नीचे आपको बहुत सारे डॉक्स दिखेंगे अगर हो पाए तो उनको थोड़ा सा कुछ अपके पास जो भी हो वो खिलाना हमने एक बिस्कुट का पैकेट खरीदा था और उससे इन सारे चोटे चोटे डॉक्स थे उनको खिलाया था मंदिर के बहार आपको ऐसे आमरा मिल जाएगा हिंडी में इसे क्या कहते हैं मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं है आप खा सकते हो यह बहुत ही टेस्टी एक फूट होता है और आपके साथ कोई भी बच्चा जा रहा है तो आप उनको खिलोने दिला सकते हो क्योंकि बह मिलते हैं और बहुत सारी चीज़े हैं जो आप खरीच सकते हो वहां से अपने बच्चों के लिए अपने घर के लिए जो भी आपको चाहिए होगा एक चीज़ का ध्यान जरूर रखना कि जब भी आप यहाँ पर आओगे आपको मुबाइल का सिगनल नहीं मिलेगा जैसे कि यह एक बॉर्डर एरिया है इंडिया बंग्लादिश का बॉर्डर है इसके बगल में इक बंग्लादिश का एरिया आ जाता है तो उस बज़े से यहाँ पर कोई भी सिगनल नहीं मिलेगा आपको मुबाइल पर और मुबाइल पर अगर आप देखोगे एक मुझे यहाँ पर जाके पता चला कि मुबाइल पर जो टाइम दिखाता है और आपके घरी में जो टाइम रहेगा वो नेर अबूर 35-40 मिनिट्स ज्यादा रहेगा मुबाइल पर तो क्या होता है कि बंग्लादिश का जो सिगनल है वो पकर लेता है मुबाइल उस बज़ ज्यादा दिखाता है तो उस बज़े से यह दूबीता थोड़ा सा रहता है वहां पर बाकी सब कुछ ठीक है सिर्फ एक सिगनल का वहां पर प्रॉब्लम इश्यू है जो इतना भी प्रॉब्लम नहीं होगा आपको आपको बहुत अच्छा लगेगा आप थोरे देर के लिए तलव के किनारे भी बेट सकते हो कमला शागर के जो तलाव है यहाँ पर सिडियों में आप चल सकते हो बैठ सकते हो आप घूम सकते हो बहुत सारे पेर है वहाँ पर पाम ट्रीज ए उनके पास जाके आप फोटो भी खिट सकते हो आपको अच्छा लेगेगा So until next time, me, Samik, your host, signing off for now, but आपका काम यहाँ पे खतम नहीं होता है, आपको लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना है, Thank you, Peace